नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Knowledge Tweets पर। तो देखिए, बहुत अच्छी न्यूज़ आ गई है जो सिक्सटी फिफ्थ MAINS को पोस्टपोन कर दिया गया था। अभी एग्जामिनेशन होने वाला था बट कोविड की वजह से पोस्टपोन हो गया था। तो अब इसका नया डेट आ गया है जो कि अब तो फिक्स है। तो ये डेट्स आप देख लीजिए, क्योंकि जो लोग भी अभी तक प्रिपेयर कर रहे होंगे अब थोड़ा सीरियस और होने की ज़रूरत है और जो भी आपकी प्रिपरेशन हुई उसको रिवाइज़ करना है और भी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उसको अच्छे से कंसोलिडेट करके रख लेना है एग्जामिनेशन के लिए, बहुत अच्छे से प्रिपेयर होना है। तो आपको यहाँ पे देख ले देख लेते हैं क्या है नोटिफिकेशन, जो बीपीएससी का नोटिफिकेशन क्या लिखा हुआ है। तो सिक्सटी फिफ्थ संयुक्त मुख्य लिखित प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उक्त मुख्य परीक्षा दिनांक तेरह दस बीस बीस, चौदह दस बीस बीस, सोलह दस बीस बीस को संभावित है। तो यहाँ पे स्टिल अभी यही लिखा हुआ है कि ये संभावित है, टेंटेटिव डेट्स है, जो कि thirteen October, fourteen October, sixteen October को है। और इससे परीक्षा की विस्तृत कार्यक्रम तथा समय आयोग के वेबसाइट W W W dot B P B P S C dot B I H dot N I C dot in पर प्रकाशित किया जाएगा। तो मोस्ट प्रोबेबल और या फिर टेंटेटिव डेट कह लिए इसको ये बोल सकते हैं। तो इस इस डेट के लिए आप लोगों को प्रिपेयर हो के रहना है। सितंबर नौ तारीख तक तो हम लोग आ ही गए हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं है, एक महीने का टाइम है। तो जो भी आप लोगों ने पढ़ा है, जो भी आप लोगों ने लिखा है, अब उसको रिवाइज़ कर लेना है ताकि दिमाग में एकदम रहे वो पॉइंट और सोचने का टाइम नहीं लगे आंसर जब लिख रहे हैं तो, क्योंकि ये MAINS WRITING है, सब लोग को बहुत लिखना है, बहुत और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स भी डालना है। तो अब रिवाइज़ भी करना है, लिख लिख रहे होंगे इतने दिन से लिख रहे होंगे, बट अब सबको सारे नोट्स को रिवाइज़ भी करना है, ऑप्शनल भी देखना है। तो बहुत अच्छे से टाइम मैनेजमेंट करने की ज़रूरत है, बहुत अच्छे से इसको सीरियसली लीजिए, क्योंकि प्रीलिम्स के बाद MAINS, प्रीलिम्स तो क्वालिफाइंग था, मतलब मार्क्स उतना इंपॉर्टेंट नहीं था। अब MAINS में जो आप परफॉर्म कीजिएगा उसका एक एक मार्क्स इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो बहुत ज़रूरी है कि आप एकदम स्ट्रीम्ड, मतलब अपना अपना जो तैयारी है उसको बहुत स्ट्रीमलाइन करके चलिए, बहुत बहुत फोकस्ड तरीके से प्रिपरेशन कीजिए। तो जिन लोगों ने आंसर राइटिंग जो लोग कर रहे हैं वो बहुत अच्छा, और जो लोग नहीं कर रहे थे या फिर उनको क्वेश्चंस और भी चाहिए प्रैक्टिस के लिए, तो हमारे चैनल पे भी आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। डेली आंसर राइटिंग के बहुत सारे क्वेश्चंस हम करवा ही रहे थे, बट वही जो पोस्टपोन हो गया था इसके वजह से थोड़ा थोड़ा सा उसका मोमेंटम लेस हो गया था। स्टूडेंट्स एक्चुअली बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो जिनका अभी यूपीएससी का एग्जामिनेशन भी होने वाला है चार तारीख को, फिर यूपीपीसीएस है ग्यारह तारीख को, फिर बीपीएससी का MAINS अभी डेट आ गया तेरह तेरह चौदह सोलह। तो उसी चीज़ को कम उसी चीज़ का कन्वीनियंस सबकी सबके लिए कन्वीनियंट हो, सबकी प्रिपरेशन कन्वीनियंट कन्वीनियंट हो, तो थोड़ा सा वहाँ पे कम हो गया था, बट स्टिल अब हम लोग क्योंकि डेट्स आ गए हैं तो we will be doing this in full fledge. अच्छे से फिर से इसको रिजुविनेट कर दिया जाएगा। जो हमारा डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस है, क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आप डेली आंसर लिखें और आपका रिव्यू हो जाए आंसर, और आपको ऑन द सेम डे आपको अपना रिव्यू मिल जाए और नेक्स्ट डे आप जब लिखें तो फिर इम्प्रूवमेंट के साथ लिखें, तो आप हमारे चैनल में हमारे जो हमारा जो मेंस राइटिंग प्रोग्राम है उसके साथ भी आप जुड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको लिंक लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे लिंक आपको दे दिया जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे देंगे और उसके थ्रू आप जुड़ सकते हैं और फिर जो डेली आंसर राइटिंग का प्रोग्राम है उसके साथ जुड़ सकते हैं और अपना जो लेवल है उसको थोड़ा और इम्प्रूव या बूस्ट अप कर सकते हैं। तो चलिए अभी से लग जाइए अपनी तैयारी में, अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए और ऑल द बेस्ट। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.